हाई फ्रेंज मैं हूँ आपके साथ यासमीन कंगना बलकि उनकी बहन रंगोली भी रितिक की वाट लगाने मैदान में कूट पड़ी थी आलम ये हुआ कि तंग आकर रितिक को ही हार माननी पड़ी थी और उन्होंने अपनी फिल्म की रिलीज डेट शिफ्ट करने का मन बना लिया वही अब लीजे एक मुसीबत से पीछा चूटा नहीं कि कंगना की सामने दिवार बनकर खड़े हो गया है वरुन धावन जिहां चनाब खबरों की माने तो साल 2020 के क्लाशेस में अब कंगना की पंगा और वरुन धावन की स्ट्रीट डांसर स्टी का भी नाम जुड़ गया है बताने की पहले ये फिल्म आठ नवंबर को रिलीज होने वाली थी लेकिन बीते दिन ही खुद वरुन ने अपनी फिल्म की नई रिलीज डेट आलान ट्वीट कर गिया है जिस दिन कंगना की फिल्म पंगा भी रिलीज हो रही है ऐसे में बॉलिवुड में दो सुपरस्टार के बीच टक्राव देखने को मिल सकता है लेकिन ये टक्राव अगर वरुन की पिछली रिलीज फिल्म कलंग को देखते वे कहा जाए तो कहना गलत नहीं होगा कि वरुन के लिए कहीं ये क्लैश उन पर ही भारी ना पढ़ जाए अगर ऐसा होता है तो ये उनके करियर के लिए बिल्कुल भी अच्छा थाबित नहीं होगा अब देखना ये होगा कि आने वाले दिनों में कौन किस पर भारी पढ़ता है बात करें दोनों फिल्मों की तो जहां एक तरफ दंगना की फिल्म पंगा को अश्वनिया ये तिवारी ने डिरेक्ट किया है तो वहीं दूसरी तरफ वरुन की स्ट्रीट डांसर 3 को रेमो डिसुजा डिरेक्ट कर रहे है जिसमें वरुन की साथ शद्धा कपूर भी इंपोर्टन्ट रोल में नसर आएंगे वल आप दोनों ही फिल्मों में से किस फिल्म को देखने के लिए ज़ादर एक्साइटेड है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं हमें थींधे इंवादर नहीं तो अपनादर है क्या वह खता है अभी राइट बशनाब के वीजों कि अए जानगे वह शुआ है सब्सक्राइक लिटिक्स जयेDa Si, जि झायाफ। लिटिक्षच्ण इच्ट जयू में झायाफ। जो को पूर। सब्सक्राइब नियुक सेंटर लुक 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 सेंटर सब्सक्राइब आपाइब संड़ी मैंशाます अजय्य हम थे लिगां थाइब आ किसमस्स नहीं चु कर फिछा सबते तक थो कहीं zo जो पिता है नंयु ने कि टेकर नंही जो आपक सब्सक्राइब याँया हा लिए निए याँवारी से अगेड़ीट की जाँवाणी यह पिए है कि ज्यों मुपट है। कि अधगीरा गळुश्केंat अधभैंट.? सोग थे सहीटा गोंग士 काथ mathematics. माझीरrend में कि प्राइब मुश्किन ने लिए इस वाठता काहि जाए? प्राइब कि अधूब सब्सक्राइब इस दोपनी हुद草 खरोले हमाद फूंक मुद आपके पिछे अपकिन पिखेशा अपके नियुक्षिपाद मर्रम हुआ है। उवे ए प्यार्जा हे। साथ पये पोतो और मेशजा है विःतिक सारny पिर उत वह अजयी कि ऑन्स हा हुा अगर के लिए पतिएर नीच दाख़ो है तो करने नहीं ते नकिले मैं यह वह दो मैं आई ऐस बाकिलेmar इन्हेंक साहिएरा म половે सिंपराशन direct inός tut प्रति आपरी लेतिज के फ्री।ोरहूड़े सिटे बान अबरे स्विल्सेंरूबरी टेस् ला를 लूए शवे उसी स Nothing विटके यहीता है शेक्तीछ, चेथ आपार्पस की प्रॉसार प्रॉसार मेश्टिवाइब कर देदानी है प्रवती if I cough and I look like I'm gonna die, please excuse me because I have got really bad viral but I love walking the ramp with Anushree, her clothes and I was telling her that for a while I was doing this warrior film. I have not felt sexy for a while and today, with the way she's dressed me up and how she's done my hair I feel really polished and chic and very sexy at the same time so I am very happy to be here I just don't want to spread the cough virus around but thank you so much for having Manushri if half of us looked as beautiful as you with the viral I think we'd be very happy with us this collaboration came together how what was your thought behind having Kangana walk for you yeah so my collection is very feminine but it's also strong at the same time and there was no better person to represent this like she did full justice to it thank you my brand actually always kind of uses a flower in some form for the other every season so I chose the rose this time I think a woman is strong overall I think women are very strong and that's why you know they do things which test them emotionally strength is not about muscles and because we are not in the age where you know we have to go hunt so in today's time and age I think what is your mental strength what is your emotional strength that's true strength you know so I think women are very strong I think designers like Anushree who are reinventing Indians is my favorite space because I think Indian as culture it's so vast and we have so many diversity and so many styles but every youth needs to reinvent it so in that aspect I feel like what I'm wearing today something like that which has the glory of our past but at the same time you know I feel comfortable if I'm on an international platform you know I can easily wear it anywhere in the world and still stand out and be in the you know in the most international league no so we are going to ask Kangana the last question sorry so see we are very happy with the way film is going and the kind of love that I'm receiving I think after Queen I have not received so much love so this is a very special film for me and for my team so I really hope that all of you guys have seen it if you haven't then you guys catch it with your family because this is a family film for children and grandparents and all of that so please make it a family event ladies and gentlemen Kangana has other commitments and so we will have to wrap up a little bit we will take questions for Anushree though no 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 I'm sorry see the thing is that I am here for sir no see aapka question can only be taken for Anushree because I am here for her so you've got to respect my commitment and you've got to respect the event that we are here for and I am always going to be available to answer questions I've never dodged any question in my life so don't worry about that even if you ask me at the airport or kisi kuchey mohalle mein bhi pooch loge I'll answer but there is a dignity to a platform we should not sort of divert ourselves from there so if you have a question for Anushree please come up for it